नजारा है उत्तरपरदेशी राजधानी लखनों का जहां लागनाउं थरी लागू हो चुका है मगर आज यहाँ पर एक बहुती अनोखी चीज देखने को मिली जो की बैटरी रिख्षे पे एक छोटी मोटी जर्नल स्टोर की दुकान जिसको मैं कहूंगा मैं अपने कामरामेन से कहूंगा उस दुकान को दिखाए कि यह दुकान एक छोटी मोटी बैटरी शिप है पूरे देश में लॉकडाउन लागू होने के बाद से कई शहर उसे अलग-अलग तस्वीरे सामने निकल कर आ रही हैं कहीं कोई खाने के लिए परिशान है तो कहीं कोई राशन बटने का अंतिजार करता नजर आ रहा है मगर आज हम आपकी मुलाकात एक ऐसे शक्त से करवाने जा रहे हैं जिसने इस लॉकडाउन में ना तो सरकारी मदद का इंतिजार किया और ना ही किसी के सामने हाथ फिलाए अपनी मेहनत और होसले के साथ इस बैट्वे रिक्षा चालक ने अपनी रिक्षे को एक छोटी सी दुकान बना दिया यह तस्वीरे देखिए और अंदाजा लगाईए कि लॉकडाउन की वज़ा से यह चलता फरता जनल स्टोर शेहर की गलियों में लोगों की मदद कर रहा है सुबर दस बजे से शाम के साथ बजे तक यह जनल स्टोर पुराने लखनों की गलियों में घूंता है जिसके बाद और दिन भर की कमाई से अपने घर का गुजर बसर करता है एन भारत ऐसे मेहनत को सलाम करता है कि आने का जर्गा बना रहा है यो पैसे थे वहीन लगा दिया अपने घर के खच्चे के लिए तो आपको जो सरकार की तरफ से या इस्तानी लोग तरफ कोई मदद नहीं तरफ से यहाल है राजधानी लखनो का जहां पर लोग इस तरह से अपने रिक्षिव पे चलती फिरती जनरल स्टोर की दुकान बनाये चल रहे हैं लकना हुसेन भारत के लिए रिजवान हैदर